नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा stocks में दिल से। तो कुछ penny stocks के ऊपर वीडियो मैंने बनाया और यस बैंक के ऊपर भी बहुत अच्छा वीडियो बनाया है, डेफिनेटली चेकआउट करो, ठीक है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक 21 पैसे का penny stock जो चार रुपये हो चुका है। तो अब स्टॉक के नेक्स्ट टारगेट क्या रह सकते हैं, क्या स्टॉक सौ रुपये जाएगा? जैसे बहुत सारे हमारे यूट्यूबर फ्रेंड उसको क्लेम करने में लगे हैं कि भैया स्टॉक हज़ार हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है। तो एक बात को ध्यान रखना, जैसे आपको पता है stock market crash की संभावनाएँ बन रही है, तो मैं अपना खुद का आज व्यू भी दूँगा मार्केट के बारे में कि आगे का व्यू आपका क्या रहना चाहिए मार्केट के बारे में खासकर, ठीक है। तो ताकि आपका जो पैसा वो ट्रैप ना हो और आप सेफ टाइम में निकल सके अगर मार्केट क्रैश होती है, ठीक है। और खासकर penny stocks में आपको बता दूँ, जो स्टॉक अपर सर्किट में जाते हैं वो डेफिनेटली नीचे भी उसी तरीके से गिरते हैं, तो आपको इस बात को भी फॉलो हमेशा करना है, ठीक है। और देखो मार्केट ऊपर नीचे जाते रहेगी, उसकी दिक्कत नहीं है, आपको हमेशा अपना जो मनी मैनेजमेंट है, रिस्क मैनेजमेंट है, उसको फॉलो करना है। अगर आपने इसको फॉलो करना सीख लिया ना तो आपको किसी भी मार्केट से डर नहीं लगेगा। मार्केट क्रैश होगी, मंदी आएगी, गिरावट आएगी, दस परसेंट टूटे, टू परसेंट टूटे, फर्क नहीं पड़ेगा आपकी सेहत को, क्योंकि आप प्रॉपर रूल फॉलो करने वाले व्यक्ति हो। इसलिए तो बोला जाता है जो ट्रेडर होते हैं ना, ट्रेडर, वो लोगों को डर नहीं लगता जब मार्केट गिरती है, उनको मज़ा आता है, ठीक है। उनको मज़ा इसलिए आता है क्योंकि वो रूल को फॉलो करने वाले व्यक्ति है। तो आप भी वो व्यक्ति बनो जो रूल को फॉलो करे, ठीक है। शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में यही काम आने वाला है। लॉन्ग टर्म का मतलब अगले दस से पंद्रह सालों की मैं बात कर रहा हूँ, ये छः सात महीने की बात नहीं कर रहा हूँ। एक साल में क्या होगा, पंद्रह बड़ा गोल लेके माइंड लेके चलो, बड़ा गोल, ठीक है। तो बड़ा गोल हमारा क्या है, हमें लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा पैसा कमाना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। रूल्स को फॉलो नहीं करोगे तो लंका लगना निश्चित है, ठीक है। तो कुछ stocks है जो मैंने भी आपको सजेस्ट किया था, जो इक्कीस पैसे का स्टॉक है, इक्कीस पैसे में तो नहीं किया था, एक रुपये के आसपास किया था, आज चार रुपये ट्रेड कर रहा है। मेरा मुझे आई थिंक तीन सौ चार सौ परसेंट का रिटर्न आ रहा है, काफ़ी अच्छा पैसा बना के मुझे स्टॉक दे रहा है। और स्टॉक अभी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब स्टॉक में न्यूज़ क्या चल रही है मुझे नहीं पता, सच बताऊँ तो, क्योंकि देखो जब ऑपरेटर का गेम आता है ना तो स्टॉक एक रुपये से सौ रुपये भी हो जाता है, दो सौ भी हो जाता है, ठीक है। और ऐसे ही कुछ stocks है penny stock जो लगातार ऊपर बढ़ने में लगे, बढ़ने में लगे, रुकने का नाम नहीं ले रहे, तो उनके ऊपर ही बात करूंगा, ठीक है। तो मिला जुला वीडियो होने वाला है, खास बेसिकली एक स्टॉक के ऊपर नहीं है, आप उसको पूरी मार्केट के बारे में बात करने वाला हूँ आज, ठीक है। तो अंत तक देखना। तो पहले हम बात करते हैं मार्केट के बारे में कि निफ्टी लगातार आपकी क्रैश होगी या नहीं होगी, नीचे गिर रही है, लोगों के मन में एक डर सा पैदा हो चुका है, ठीक है, भय पैदा हो चुका है। तो यार दोस्तों देखो, जैसे मैंने आपको बता रखा है कि यार मैं कैसे मार्केट को देखता हूँ, तो यार देखो यार यू कैन सी कि मैंने आपको एक सिंपल सा इंडिकेटर बता रखा है 83 मूविंग एवरेज, ठीक है, और 9 मूविंग एवरेज का जब आपस में क्रॉसओवर होगा तो ये एक क्रैश कहलाएगा। तो यहाँ देख सकते हो यहाँ पर क्रॉसओवर हो चुका है और ये इसका लो जो है जब तक ये ब्रेक नहीं होगा मार्केट क्रैश नहीं होगी। लेकिन ध्यान देना यहाँ पर ना, ये जो ये लिख रहा है आपको, ये ये जो लाइन लाइन है मैं आपको दिखा देता हूँ। आई थिंक इसकी सेटिंग चेंज हो चुकी है, इसकी सेटिंग एक बार चेंज कर लूँ मैं, ठीक है। ये जो लाइन है देखो, ये जो एरिया है ये 83 मूविंग एवरेज है, ठीक है, और ये एरिया ऐसा रेजिस्टेंस वर्क कर रहा है, अब पता नहीं क्यों क्यों कर रहा है ये वर्क, ठीक है। तो ये लाइन मूविंग आपस में क्रॉसओवर हो चुका है। अब ये अगर ये टूट जाता है 17,000 के नीचे अगर मार्केट गिर जाती है, ध्यान देना भाई, 17,000 के नीचे अगर मार्केट गिर जाती है ना, आधा घंटा दो घंटा बिता लेती है, तो मार्केट की वो लंका लगेगी ना जो शायद आपने नहीं देखी होगी, ठीक है। इसलिए अगर 17,000 के नीचे अगर पोजीशन स्लिप होती है तो आप भाई शॉर्ट टर्म के लिए एग्जिट कर सकते हो, यही मैं आपके लिए सलाह देने वाला हूँ, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए, ठीक है। तो 17,000 काफ़ी क्रूशियल पॉइंट है निफ्टी के लिए, नज़रों में रखो, ठीक है। अब बात करते हैं उस penny stock के बारे में जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ये है स्टॉक का नाम Space Incubatrics टेक्नोलॉजी लिमिटेड। चार रुपये सैंतीस पैसे का हाई है, चार रुपये इकतीस पैसे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। स्टॉक भी देखो ऑलमोस्ट हाई हो चुका है, ठीक है। तो इसकी मैं बात कर रहा हूँ, चालीस पैसे स्टॉक ऑलमोस्ट चार रुपये तक जा चुका है और प्रमोटर्स की होल्डिंग ट्वेंटी फोर परसेंट थी, ठीक है। ये रीजन था स्टॉक को सजेस्ट करने का एक रुपये के आसपास। आज स्टॉक को स्टॉक का प्राइस कहाँ ट्रेड कर रहा है आपके सामने है, लगातार ऊपर जाने में लगा है, ठीक है। देखो इक्कीस पैसे ये रहा और कभी कभार स्टॉक में ट्रेडिंग होती थी बीच में stock I mean I think उसमें जीएसएम कैटेगरी में भी था, ठीक है, लेकिन अब दोबारा एक्टिव हो चुका है और देखो स्टॉक ऑल टाइम हाई के आसपास आ चुका है, ठीक है। तो देखो यार penny stocks में यार ये नहीं पता कि स्टॉक कितने ऊपर जाएगा, ठीक है, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी कि penny stock को कभी आपको फंसना नहीं है। तो मेरे जो सेटअप रूल है भाई, अगर दिल से फॉलो करोगे ना तो, तो कभी नहीं फंसोगे। तो देखो ये रजिस्टर एरिया चार रुपये चालीस पैसे, वहीं स्टॉक रजिस्टर कर रहा है। अब देखते कि कल क्या होता है, ठीक है, कल ये किसके ऊपर क्लोज कर पाता है या नहीं कर पाता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। और मेरे जो सेटअप रूल है जैसे मैंने आपको बतलाया, तो देखो आर एस आई अब अब एट्टी हो चुका है यहाँ पर इस कैंडल के आसपास, तो स्टॉक में आप बाय मत करो, do not buy the stock, आप स्टॉक को बाय मत करो जब आर एस आई अब एट्टी हो जाए। देखो यहाँ एट्टी हो चुका है तो मैं स्टॉक को बाय नहीं करूंगा, ठीक है, मैं नहीं करूंगा बाय, मैं स्टॉक को देखूंगा सिर्फ, यहाँ पर मैं प्रॉपर बुकिंग करूंगा। मैं बाय कब करूंगा, जब स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। This is my this is my buying price, ठीक है। ये तीन महीने का जो रेंज है मेरा बाइंग प्राइस है, जो निकल के आता है डेढ़ रुपये के आसपास, और डेढ़ रुपये से स्टॉक साढ़े चार रुपये हो गया, समझ गए। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, अगर आपने समझ ली ना तो आपका पैसा बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई हो सकता है penny stocks में। और लार्ज कैप में भी चीज़ें एप्लीकेबल है भैया, ये चीज़ें लार्ज कैप में भी एप्लीकेबल है। अगर तालना सोल्यूशन देखोगे आप, तालना दिखा दो चार्ट आपको मैं, तो देखो तालना स्टूडियो का चार्ट आप देखो, जब इसमें तेजी आई थी, ठीक है, देखो जब तेजी आना स्टार्ट होती है ना, देखो ठीक है, ये तो छोटे छोटे मूव्स आते रहते हैं। देखो जब बड़ी तेजी आती है, देखो यहाँ स्टॉक लगातार अपर सर्किट पे, यहाँ से स्टार्ट हुआ ऑलमोस्ट 414 से 900 तक गया, उसके बाद फिर स्टॉक देखो नीचे आ गया पूरा, ठीक है। उसके बाद भी लगातार स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, एक रेंज में ऑलमोस्ट डेढ़ सालों से, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको कह रहा हूँ, ठीक है। penny stock में अगर आपको बाय करना है तो तब करो जब वो एक रेंज में ट्रेड करे। रेंज का मतलब देखो ये होता है, दिस इज द रेंज, आप यहाँ स्टॉक का एक्यूमुलेट कर सकते हो, यहाँ भी कर सकते हो, तभी आपका पैसा मल्टीप्लाई होगा। अगर आप स्टॉक को आर एस ए जब 80 हो जाएगा तब बाय करोगे तो नहीं है, फिर पैसा नहीं बनता है, वहाँ पर आपका फिर पैसा फंस सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, ठीक है भाई, तो मर्जी अब आपकी, आपको क्या करना है। बाकी कुछ और स्टॉक जैसे लॉयड स्टील के बारे में किसी ने पूछा था तो वो भी मैं आपको थोड़ा ज्ञान दे दूँ उसके बारे में। तो देखो भाई ये स्टॉक बहुत भाग चुका है, ठीक है, और बहुत लोगों का मानना है कि स्टॉक बहुत ऊपर जाएगा, पता नहीं कहाँ जाएगा, आसमान छोड़ देगा, बादल छोड़ देगा, टी को फेल कर देगा, पता नहीं क्या क्या लोग कह रहे हैं, ठीक है। पर्सनली मेरे जो टारगेट थे स्टॉक के अचीव हो चुके हैं, ठीक है, दस रुपये बारह रुपये के टारगेट थे जो कब के अचीव हो चुके हैं। अब, अब ऊपर जितना चले जाए बोनस है भाई, ठीक है, अब बोनस जितना मिल जाए सबको अच्छा लगता है, ठीक है, लेकिन जब नीचे गिरेगा तो उसके लिए भी आप रेडी रहना प्लीज़, घबराना मत। जब नीचे गिरेगा तो घबराओगे तो फिर तो लंका लगनी तय है, ठीक है। और ट्राइडेंट के बारे में आप पूछ रहे थे, ट्राइडेंट भी आपको मैं बता देता हूँ। ट्राइडेंट पे आप देख सकते हो ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, कभी भी नीचे गिर सकता है भाई, ठीक है। और कुछ स्टॉक जैसे टी टी एम भाई ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है भाई, इसने तो हद मचा दी है भाई, गंदी वाली हद मचा दी है इसने, बहुत ऊपर जाने लगा, एक वन एटी नाइन हो चुका है। तो देखो लगातार पंप होने में लगे हैं, लेकिन जब गिरेंगे ना तो लंका लगना निश्चित है, ठीक है। मर्जी आपकी भाई, आपको क्या करना है, इन हाई में पैसा लगाना नहीं लगाना, मत लगाओ भाई, इन टॉप में हाई कभी मत लगाओ पैसा। देखो ऐसे अब अब एट्टी हो चुका है, हाई के में देख लो एट्टी हो चुका है, एट्टी हुआ, देखो यहाँ पर एट्टी हुआ, डू नॉट बाय, एक रेंज बनाई, नीचे आया बाय, यहाँ बाय करो, यहाँ अड़तीस रुपये मैंने खुद आपको बाय बताया था टी टी एम एल, ठीक है, अड़तीस से एक सौ चौरासी हो गया। मुझे नहीं पता था कि एक सौ चौरासी जाएगा, मैं खुद नहीं एक सौ चौरासी के रेडी था, मैं रेडी था सिर्फ डबल के लिए, seventy six to eighty rupee के, के टारगेट के लिए रेडी था मैं, लेकिन वन एट्टी नाइन मैंने भी बिलीव नहीं किया था। चलो कोई जो मार्केट है भैया, मार्केट सुप्रीम मार्केट, अगर आप दो रुपये कमाना चाहते हो वो आपको दस रुपये कमा के दे देगी, लेकिन ध्यान रखना अगर आप एक रुपया कमाना चाहते हो कभी ना, अगर आप दस रुपये कमाना चाहते हो तो वो आपसे सौ रुपये लेगी भी जाएगी कभी कभार, ऐसा भी होता है। तो ये पार्ट ऑफ द गेम है, ठीक है, तो कोई चलता वलता रहता है, लेकिन ध्यान देना मार्केट अगर सत्रह के नीचे जाती है ना भाई तो क्रूशियल सपोर्ट है, अगर वो टूटता है तो मार्केट में बहुत बड़ी गिरावट दर्ज की जा सकती है, ठीक है। इसलिए मैं आपको संकेत दे रहा हूँ, संकेत दे रहा हूँ क्या, अभी कैश में जितना हो उतना बैठो, अगर जिस स्टॉक से प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट गेन कर लो, ठीक है, ये भी बात कह रहा हूँ अभी, अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है किसी स्टॉक में प्रॉफिट गेन कर लो, ठीक है, क्या प्रॉफिट गेन का मतलब कर सकते हो कर लो, बस ये मैं बोलूँगा, बाकी आपकी मर्जी, आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि बाद में लोग पता क्या कहते हैं, अरे यार तूने बोला था तब मैंने स्टॉक बेच दिया, लेकिन लोगों को ये नहीं पता कि हमने कुछ संकेत देख के बोला होगा, ठीक है। अब मर्जी आपकी है भाई, है ना भाई, आपका डिसीजन आपका पैसा, जहाँ आपको अच्छा लगता है वहाँ लगाओ, ठीक है। तो मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ, बाकी मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, good night.